वीडियो था, अगर आपने देखा हो तो वो डॉक्टर साहिबा रोने लग गई थी कैमरे के ऊपर। उन्होंने कहा कि ऐसे दिन, ऐसी सिचुएशन हमने कई सालों में कभी नहीं देखी जो आज है। मुंबई की हालत, दिल्ली की हालत है, मेट्रोपॉलिटन दो सिटीज की हालत तो बहुत खराब है। नहीं यकीन तो आपको रहता है आपका मुंबई में या दिल्ली में, फोन करके पूछ लो। इतनी खराब है कि लोगों को ना वेंटिलेटर मिल रहा है, ना ऑक्सीजन का सिलेंडर मिल रहा है। उसका कारण क्या है? बहुत ज्यादा केसेस हैं। आपको लगता है मदद आ रही है, अरे केसेस, आपको पता है जनसंख्या कितनी है भारत की? 131 करोड़, अभी तो 138 करोड़ हो गई है। 138 करोड़ की जनसंख्या है। अगर ये इस हिसाब से फैलता रहा और सभी इंफेक्टेड हो गए तो हमारे पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं, किसी देश के पास नहीं है। कहां से आएगी मदद? और मदद आएगी तो पूर्ति कैसे होगी? ये मजाक लगता है हर किसी को ना, हिंदुस्तान ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान चलाना एक बहुत आसान काम है, नहीं है, बहुत बड़ा देश है। आपको लगता है सरकार चुन ली, बहुत पैसा है, वो हर कुछ कर देगी। इतना आसान नहीं है। इतना आसान होता तो बहुत सारी सरकारें आई और गई। इतना आसान होता तो हम लोग कहां के कहां पहुंच जाते, क्योंकि हमारे साथ बहुत सारी हमारी, it's not about the government, हमने जो चीज जिस तरह से चीजें बनाई है ना, वही हमारे लिए कभी-कभी समस्या पैदा कर देती है। यहां पर चीजें इतनी आसानी से इंप्लीमेंट नहीं होती है जितनी चाइना में होती हैं। हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं जहां पर अगर कुछ भी करना हो तो हमें पूछना पड़ता है। और चाइना में क्या होता है, चाइना में लोकतांत्रिक सरकार नहीं है। अरे आपको पता होना चाहिए, जाके हिस्ट्री पढ़िए। और अगर वहां की सरकार को उसके देश के लिए कुछ भी करना है तो फिर लोगों की नहीं सुनती है। ये होगा तो होगा, चाइना में ऐसा है, हिंदुस्तान में नहीं है। हिंदुस्तान में अगर कुछ भी करना है तो 100 बार 100 लोगों से कमेटी बिठा के पूछना पड़ता है। और ये लॉकडाउन की जब बात होती है तो भी 100 लोगों से मीटिंग करके पूछना पड़ता है। उसके बाद लगाने के बाद भी लोग सहायता नहीं करते और फिर बोलते हैं हमें फ्रीडम चाहिए, हमें फ्रीडम चाहिए। अरे क्या हो रहा है ये फ्रीडम के नाम पे? आप क्या ये चाहते हैं कि हम लोग गर्त में चले जाएं और कोरोना हमें निगल ले? और अगर नहीं चाहते तो प्लीज बच के रहिए इससे और सरकार की मदद करिए, क्योंकि सरकार आपके बिना नहीं चल सकती है, आपकी मदद के बिना भी नहीं चल सकती है। इस चीज को समझ लीजिए। इसलिए ये मत सोचिए कि नहीं ये तो बीजेपी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो कांग्रेस का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो आम आदमी पार्टी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, नहीं ये तो टीएमसी का, हम इसकी मदद नहीं करेंगे। आज ये सरकारें नहीं है, आज हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान की फैमिली है। भूल जाइए सरकारें हैं या ये पार्टी का बंदा है, नहीं साहब आज हमें मदद की जरूरत है, आप लोगों को बाहर आना पड़ेगा। बाहर इस तरह से नहीं आना पड़ेगा, आप बाहर मत निकलिए। बाहर आने का मतलब अपने इस ईगो से बाहर आना पड़ेगा और हमें।